नमस्कार दोस्तों, हमारे चैनल पर आपका स्वागत है। आज मैं आपको परवल का अचार बनाने के लिए बताऊंगी, जो कि बहुत ही जल्दी और टेस्टी बनता है। यह खाने में इसका ये हानिकारक भी नहीं होता है। तो सबसे पहले परवल के ऊपरी परत को एकदम अच्छे से निकाल दें और देखिए ये परवल का ऊपरी परत जो है सिर्फ उसी को चाकू से निकालना है और छीलना नहीं है। इसके बाद इसके दोनों ओर को काट करके इसे छोटे-छोटे टुकड़े में बांट लें और इसे हाथ से भी आप काट करके छोटा कर सकते हैं या आप मशीन से कुतर करके छोटा कर सकते हैं। तो इसे आप मशीन से कुतर के, हम यहाँ पर मशीन से कुतर लिए हैं, कुतर के एकदम से छोटा बारीक कर लिए हैं और इसे अब हम एक दिन पूरे धूप में सूखने के लिए डाल देंगे। में सुखाने के बाद इसे किसी बर्तन में उठा लें और एक चम्मच नमक डालें एवं एक चम्मच हल्दी डालकर इसे अच्छे से मिला लें। इसे पूरा दिन धूप में रख दें ताकि इसमें नमक अच्छे से मिल जाए और ये अच्छे से गल जाए। इसमें थोड़ा सा तेल डालें, तेल इतना सा डालें कि ये सिर्फ इसमें मिल जाए, अच्छे से मिल जाए। और मिलाने के बाद इसमें थोड़ा सा जितना सा आपका अचार अचार है उसके अनुसार अजवाइन और मंगरेला डाल दें। उसके बाद थोड़ा सा मिर्ची पाउडर डालें, थोड़ा सा धनिया पाउडर और थोड़ा सा जीरा पाउडर, मतलब कि जितना आपके पास अचार है उसके अनुसार आपको मसाला इसमें डालना है। आप स्वाद अनुसार मसाला डाल लें और इसको अच्छे से मिक्स कर दें। मिक्स करके इसको इस पे थोड़ा सा, अगर आपके पास आमचूर है तो आम का चूर दीजिए या नहीं है तो आप इमली या नींबू भी डाल सकते हैं। डालकर इसे जार में रख लें और जार में रखकर इसे धूप में दो तीन दिन दें। तीन दिन धूप में देने के बाद इसमें थोड़ा सा काला नमक मिला दें और अब ये हमारा अचार बन कर के तैयार हो गया है। इसे देखिए कितना खूबसूरत लग रहा है। इस अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें और जितना अधिक से अधिक हो सके शेयर करें। पूरा वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।